कुछ लोग मुझे गलत समझते हैं लेकिन मुझे बुरा नहीं लगता क्योंकि वो मुझे उतना ही समझते हैं जितनी उनकी समझ है खुश रहना सीखिए बाकी सब तो चलता रहेगा कोई अपना पिछड़ता रहेगा और कोई पराया मिलता रहेगा एक बात याद रखना सबसे ज्यादा अपमान अपनी पसंद के लोगों से ही मिलता है ये जो तुम दिल के साफ होना देख लेना दिमाग वालों से हार जाओगे किसी के लिए रोने से क्या फायदा जो आपका प्यार नहीं समझ सकते वो आपका दर्द क्या समझेंगे किसी को मनाने से पहले ये जरूर जान लेना कि वो आपसे नाराज है या परेशान है बार-बार अपमानित होने के बाद भी जो आपसे जुड़ा रहे ये जरूरी नहीं कि वो निरलज है सच तो ये है कि उसकी जिंदगी में आपका इस्थान उसकी इज़त से भी बढ़कर है जब किसी का दोगला चहरा सामने आता है ना तो सच कहूं उस पर नहीं अपने आप पर गुसा आता है शिकवा तो बहुत हैं लेकिन जिससे फर्क ही नहीं पड़ता ऐसे लोगों को क्या मू लगाना आजकल साफ दिल के इनसान की कदर नहीं की जाती बलकि उसे बेवकूफ कहकर उसका मजाग उड़ाया जाता है रिष्टे अगर जरूरतों से जुड़े हो तो कभी खुशी नहीं देते और रिष्टे अगर जस्पातों से जुड़े हो तो कभी साथ नहीं छोड़ते जो आपका गुसा सहन करके भी आपका साथ दे उससे ज़्यादा प्यार आपको और कोई नहीं कर सकता कुछ रिष्टे बचाने के लिए अपने उसूल तोड़े हमने जहां गलती भी नहीं थी वहां भी हाथ जोड़े हमने